दोस्तों, अगर आप सोच रहे हो कि कोई ऐसा Business जिसमें ना ज़्यादा कंपटीशन हो और Low Investment Business के बारे में अगर सोच रहे हो तो ये वीडियो ज़रूर देखना, क्योंकि आज मैं बताऊंगा आपको कि सबसे जो कम लो इन्वेस्टमेंट और जिसमें ना कुछ ज़्यादा कंपटीशन है और सबसे डिमांडेबल Business जो है वो आज मैं आपको बताऊंगा। इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा आपको, कितना आपका खर्चा लगेगा, कितना एरिया चाहिए, मशीन कहाँ से मिलेगी, कितने खर्चा आएगा मशीन में, प्रॉफिट कैसे होगा, मार्केटिंग वगैरह टोटल मैं आपको बताने वाला हूँ। इसमें दो Business बताऊंगा मैं, दोनों साथ में भी खोल सकते हो, अकेले भी खोल सकते हो, तो Low Investment Business इसको बोल सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। मैं Business का नाम बता देता हूं आपको कि Business है क्या। Chain link fencing, सामने आप देख रहे हो, ये फेंसिंग आपने हर जगह देखी होगी। आपके रोड्स होंगे, रोड के इर्द गिर्द होगी, किसी का प्लॉट होगा, प्लॉट के इर्द गिर्द होगी। ये फेंसिंग हर जगह देखी जाती है। मंदिर हो गए, बिल्डिंग हो गई, उनकी बाउंड्री वॉल पे ये फेंसिंग देखने को मिलती है। एक ये हो गया कि इसका अगर हम Business शुरू करें, अगर उसको हम बोलते हैं ChainLink Fencing, इतना अच्छा Business है ना ये, हर जगह यूज़ होगा, गांव से लेके शहर से लेके हर जगह ये Business हो रहा है। और दूसरा जो Business की मैं बात करने वाला हूँ वो है बार्ब्ड वायर। आपने सबने इसके बारे में सुना होगा और सामने आप देख रहे भी हो। Barbed Wire क्या है, जो कंटेली तार बोलते हैं जिसको, उसका भी काफ़ी ज़्यादा Business है। वो मतलब आप गवर्नमेंट के टेंडर्स वगैरह निकलते हैं, वो टेंडर भर के आप दे सकते हो। इसकी फैक्ट्री आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को नहीं मिलेंगी, लेकिन इनकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा है। तो यही दो Business की मैं बात करूंगा। इनको आप, मैंने जैसे कहा, अकेले भी स्टार्ट कर सकते हो और साथ में भी। तो दोनों का मैं डिटेलिंग आपको करूंगा, आपको मुनाफा कितना होगा, मशीनें कहाँ से मिलेंगी, मशीन के रेट क्या होंगे, रॉ मटेरियल कहाँ से मिलेगा और रॉ मटेरियल का प्राइस वगैरह सब इस वीडियो में आपको क्लियर मिलेगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूँ ChainLink Fencing की, जो सामने आप फेंसिंग देख रहे हो इसकी बात करते हैं। उसके बाद जो Barbed Wire बोलते हैं, कंटेली तार, उसकी हम बाद में करते हैं। तो इसमें जो मेन मटेरियल है, इन दोनों Business को साथ स्टार्ट करने का क्यों बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि जो इनका मटेरियल है, मेन मटेरियल जीआई वायर, दोनों में जीआई वायर मेनली यूज़ की जाती है, वो भी आपको ईजिली मिल जाएगी। तो मटेरियल की बात करें तो रॉ मटेरियल्स का क्या हो गया, जीआई वायर, वो मैं बता दूंगा आपको कहाँ से इजीली मिल जाएगी। ऐसे तो मेनली अच्छा जो मटेरियल आता है वो छत्तीसगढ़ से आता है, लेकिन आपको ये आपके एरिया में मिल जाएगी। लेकिन कैसे मिलेगी वो भी मैं आगे, आगे आपको बताऊंगा। अगर हम एरिया की बात करें कि इसके लिए एरिया कितना चाहिए स्टार्ट करने का वर्क, इसके लिए कम से कम अगर आप अकेले में शुरू करते हो ये Business तो आपको 2000 से 2500 स्क्वायर फीट में दोनों काम शुरू हो जाएंगे। मतलब आपकी ये जाली भी बन जाएगी और काटेली तार का Business भी, दोनों 2000 से 2500 स्क्वायर फीट एरिया में Business स्टार्ट हो जाएगा। ये बात हो गई हमारी एरिया की। अभी मैं क्या करता हूँ, दोनों मशीन का आपको पहले बता देता हूँ प्राइस वगैरह आपको मिलेगी कहाँ से, फिर उसके रॉ मटेरियल की बात मैं करूँगा।
तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो हमारी ChainLink Fencing है उसकी मशीन की। तो उसकी जो लोएस्ट प्राइस पे स्टार्ट होती है आठ से तेरह लाख रुपए में अच्छी मशीन आपको मिल जाएगी। ये डिपेंड होता है आपकी कैपेसिटी पे भी, आपको कितनी रनिंग मीटर डेली निकालनी है, कितनी केजी के हिसाब से निकालनी है। केजी के हिसाब से ये मशीनें आती हैं। और देखो जैसे मैंने कहा साढ़े सात, और ये जो वायरल इंडस्ट्री सामने आप नाम देख रहे हो, एक अच्छी कंपनी है जहाँ से आप ये ऑर्डर कर सकते हो। एक अच्छी कंपनी बोल सकते हैं वायरल इंडस्ट्रीज़ की, काफ़ी इसमें मशीनें मिलती हैं। जिस टाइप की भी मशीन आपको चाहिए हो तो वायरल इंडस्ट्रीज़ एक अच्छी है। आपको इंडिया मार्ट पे भी इनका कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह मिल जाएगा, आप डायरेक्ट इनको फ़ोन भी कर सकते हो और इंडिया मार्ट से आप करते हो तो वो बेटर रहेगा। तो दूसरी मशीन जो मैंने कहा बार्बेड वायर जो कांटेली तार बनाएंगे, वो सबसे सस्ती, मैंने कहा था ना कि लोएस्ट Business idea इसको बोल सकते हैं, लोएस्ट इन्वेस्टमेंट, क्योंकि वो अस्सी हज़ार से दो लाख रुपए में बेस्ट मशीन आपको मिल जाएगी जो बार्बेड वायर बनाती है। तो आप अकेले उसका Business भी स्टार्ट कर सकते हो, जो कांटेली तार बनती है उसका Business आपका स्टार्ट हो जाएगा तीन से चार लाख रुपए में, और उसकी डिमांड भी काफ़ी, और मंथली आप उन उसमें से कम से कम तीस से चालीस हज़ार रुपया मंथली कमा सकते हो सिर्फ बार्बेड मशीन बना के। दो लाख रुपए की जो मशीन आती है उसमें मुनाफा आपका मंथली पचास हज़ार रुपये का है। अगर आप डेली उसकी जो आठ घंटे काम करेगी उसमें जो निकलेगा मटेरियल उसको बेचोगे तो आपको मेनली पाँच पचास हज़ार रुपया मिलता है। और जैसे मैंने कहा दोनों मशीन को आपको साथ में स्टार्ट करना है तो आपका टोटल मशीन का सेटअप कितना पड़ेगा, तेरह से पंद्रह लाख रुपया आपका दोनों मशीन का सेटअप पड़ेगा अगर आप दोनों चेन फेंसिंग वाला भी करते हो और बार्बेड वायर की। अगर आप अकेला Business करते हो सिर्फ बार्बेड वायर का तो आपको तो आपको सिर्फ एक मशीन लेनी है जो आपकी मतलब डेढ़ लाख रुपए में अच्छी मशीन आपको मिल जाएगी। तो अभी हम इसके बढ़ते हैं जो रॉ मटेरियल इसके लिए चाहिए। मेनली दोनों का रॉ मटेरियल एक जैसा ही रहता है, लेकिन उसका जो आपका डिपेंड होता है थिकनेस वायर की। तो मैं आपको दिखा देता हूँ आपको किसी प्राइस में वो आपको मिलेगा। सबसे अच्छी चीज़ यह है आपको इंडिया मार्ट से हर चीज़ का इसमें मिल जाएगा। और इसका जो स्टार्टिंग प्राइस है मतलब छियालीस से सत्तर अस्सी के जी के हिसाब से मिलता है, क्वालिटी पे डिपेंड होता है इसका रेट। तो ये आपको मिलेगा छियालीस पर के जी के हिसाब से आपको मटेरियल इंडिया मार्ट से मिल जाएगा। और इसका मतलब डिपेंड, मैंने जैसे कहा थिकनेस पे आपको किस क्वालिटी की वायर बनानी है उसी हिसाब से आपको रेट मिलेगा। देखो टाटा वायर की जो है पैंसठ रुपये पर के जी है, लेकिन उसकी थिकनेस कम होती है, तो उसी हिसाब से आप मटेरियल मतलब क्वांटिटी में मंगा सकते हो। जैसे चुंजा हज़ार रुपये का मीट्रिक टन आपका मटेरियल आ जाएगा। इस Business के प्रॉफिट और मार्केटिंग की बात मैं आगे करता हूँ। सबसे पहले मैं बता दूँ मशीन के बारे में और थोड़ी चीज़ें कि इसमें लेबर कितनी लगेगी आपको। देखो दो टाइप की मशीनें आपको पॉसिबली मार्केट में मिलेंगी, एक सेमी ऑटोमेटिक और एक फुली ऑटोमेटिक। तो जो फुली ऑटोमेटिक है उसमें आपको तीन से चार आदमी चाहिए जो इसका हैंडल करेंगे। बाकी सेमी ऑटोमेटिक में आपको आठ से नौ आदमी चाहिए जो पूरे काम में इसको बताएंगे। तो मेरे ख्याल में दोनों काम स्टार्ट करने के लिए बार्बेड वायर और चेन लिंकिंग फेंसिंग का आपको बीस लाख रुपया पड़ेगा। मतलब पूरा उसमें आपका शेड वगैरह आ गया, मटेरियल आ गया, थोड़ा बहुत रॉ मटेरियल, थोड़ा बहुत उसमें जो मशीनों का जो सेटल चार्जेस आ गए और इलेक्ट्रिक खर्चा आ गया। और इसमें क्या है, अगर आप लोन लेते हो इस समय तो जो इंडिया में अभी प्रधानमंत्री योजना चल रही है उसके हिसाब से आपको थर्टी परसेंट उसमें सब्सिडी भी मिलेगी और आपको डूबने के चांसेस भी काफ़ी कम है। गवर्नमेंट के काफ़ी रूल्स हैं, तो उस बेसिस पे आप लोन लेके ये काम स्टार्ट कर सकते हो। अगर लो इन्वेस्टमेंट पे आपको काम स्टार्ट करना है तो जो बारवर्ड मशीन का है, जो मैंने चार लाख मैक्सिमम कहा, चार लाख रुपए खर्चा है, लेकिन आपको वो सस्ते में भी काम स्टार्ट हो सकता है और उसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा है। आगे अभी हम आगे बढ़ते हैं, अगर मुनाफे की बात करूँ, देखो जो ChainLink Fencing है उसकी एक के जी की कॉस्ट पड़ती है पचास से साठ रुपया, मतलब बनाने में एक के जी के हिसाब से कितनी, पचास से साठ रुपया, और मार्केट में वो बिकती है सत्तर से अस्सी रुपये, मतलब आपको दस से बीस रुपया पर केजी पे मुनाफा हो सकता है। पर केजी पे कितना हो गया, बीस रुपये। और देखो कैपेसिटी क्या है, आठ सौ से एक हज़ार के जी आप दिन में निकाल दोगे जो आप मशीन उसमें लोगे, तो उसी हिसाब से हमारा कितना हो गया, अगर हज़ार के जी में निकालते हैं हम साठ हज़ार रुपया हमारा एक दिन का हो रहा है। और उसमें मुनाफा निकाल के अगर हम बात करें तो कम से कम एक दिन में आप दस से बीस हज़ार रुपया आप सिर्फ किसमें ChainLink Fencing का आप निकाल सकते हो, कितना, दस हज़ार रुपया। और अगर वैसे ही हम बात करें बार बेंडिंग अगर साथ में खोला है, बार जो कटेली तार है उसका बिजनेस साथ में खोला है, तो उसमें भी आपको मतलब चालीस से पचास हज़ार रुपया मुनाफा कमा सकते हो। तो एक अच्छा बिजनेस हमें बोल सकते हो, क्योंकि इनकी काफ़ी डिमांड है, हर जगह डिमांड है। और इसमें ना तो कुछ ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है, अगर दोनों बिजनेस खोलने हैं थोड़ी बहुत इन्वेस्ट है बीस लाख रुपये। अगर सिर्फ बार बार काटेली तार खोलते हो आपका तो उसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है, आप ईजिली खोल सकते हो, ये नहीं है उस पर लोन लेना पड़ेगा। अगर बड़ा बिजनेस खोलना है तो उसके लिए लोन लोगे तो उस पर सब्सिडी भी मिलेगी और आपके चांसेस ज़्यादा हैं ग्रोथ करने के। अच्छा बिजनेस इसे हम बोल सकते हैं, तो आपको सोचना चाहिए दोस्तों। और मार्केटिंग की इसकी मैं बात करूं तो मार्केटिंग इसकी काफ़ी इजी है, क्योंकि आपके एरिया में जितनी शॉप्स वगैरह हैं, जहां एग्रीकल्चर जो इसके फॉर्म है, जहां एग्रीकल्चर की शॉप्स हैं, तो उसमें आप बात कर सकते हो, वहाँ बिक जाएगी आपकी। और बाकी इसके टेंडर भी काफ़ी ज़्यादा निकलते हैं, तो इसके बारे में भी आप पढ़ के इसके अप्लाई कर सकते हो। तो एक अच्छा बिजनेस है, आप सबको अप्लाई करना चाहिए। और कुछ भी इसकी क्वेरी वगैरह रहती है तो कमेंट करो, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। Thank you guys.